स्पैनिश गालिक जुकिनी बनाने के लिए यहां पर मैंने दो मीडियम साइस की जुकिनी ली थी जिनको आदे आदे इंच के पीसेस में गुल-गुल काट लिया था और नमक लगा के आदा हंटा पहले रख दिया था अब देख सकते हैं मैंने इसको छनी में रखा है ताकि इ इसको कूट के रख लिया है इसके अलावा नमक तो इसमें अल्रडी है तो नमक इसमें जरूरत नहीं पड़ेगा जरा सा लेसेनल उसमें गालिक में जरूरत पड़ेगा टॉपिंग के लिए और यहां पे जो यह जुकिनी है हमारे पास इसको मैं देखिए टिशू पर रख जरू करते हैं तो पहले इसको मैं टैप करके ड्राइ कर लेती है मैं यहां पर ग्रिल पैन को ढोके और हीट होना रख दिया है इसका पानी सूप जाएगा जब तब इसमें ऑल डालेंगे यहां पर देखिए जुकिनी मेरी अल्मोस पूरी आ गई है लेकिन थोड़ी बहुत बच गई है तो यह बारी वैसे भी इससे जादा डलेगी नहीं उसमें तो एक बारी यह हो जाती है तो फिर यह डाल देंगे ग्रिल पैन में तो बाकी की भी इसी से टैप ट्राइ करके रख देंगे तो अभी पहले इसको मैं हीट कर लेती हूं पैन को और उसमें ऑल डाल द सुकिर्नी को हम 2 मिनिट एक साइड में पकाएंगे तकरीबन 2-3 मिनिट में इनफेक्ट हो जाता है तो ये डाल देती हो सारी की सारी और फिर इसको हम पकने देंगे मीडियम हीट को यह मैंने सारे डाल दिया है एक साइड में इससे उपपर सी साइड में काले मच्छड़ देंगी न इस तरीके से फ्रेश्ली ग्राउवी ब्लाप पर है यह हम लोग घर में ही काले मच्छी ते हैं और बाइचांस मैंने आज ही पीची की आप चाहें तो थोड़ी कम डालें चाहें तो ज़्यादा डालें आपकी टेस्टियों पर दिपन करता है सबके अबर ब्लाप पर डाल दिया दो से रही विनर तक वेट करेंगे ताकि अच्छा सा खुप्सूरत सा गोल्डन गाउन कलर नीचे आ जाए और फिर इसको पलट देंगे अब दूसरी साइट से ग्रिल कर रहे हूं अभी अभी मैंने पलटा है जो एक दो कॉर्नर जाले रहते हैं थोड़ी थोड़ी उनको तुबारा से कलट होगी इसको नमक लगा के रखने का मकसद सिर्फ एक ही होता है कि जुकिनी जो है 90 तू 95 परसंट वाटर होती है वाटर क क्रणशी बनेगा तो वेट करते हैं इसके दूसरी साइट के होने की और फिर पलटते हैं से यानि प्लेट आउट करते हैं और बाकी देखिए मैंने यहां पर बाकी के रख दिये हैं पैट राए करके तो इनको भी इसके बाद कर लोगी और फिर गालिक का काम शुरू करें लेकि किता ब्यूर्फो सा यह गोल्डन राउंड कलर आया है और इनका भी एक्सेस और निकल गया था तो इसको भी मैंने डाल दिया है सेकें लौट को पेफर टाल पे इसलिए रखा है कि जब तक वह वह बनता है तब तक यह जो है एक्सेस से वह निकल जाएगा इसमें से जबन जाएगा तो फिर आगे जैसा कि मैंने काई यह पूरा बन जाएगा तो फिर हम गालिक और धनिय को भी सौटे करेंगे जुकिने रेकि सारी रेडी हो गई मैंने पहले वाली को प्लेट आप भी कर दिया है इसको और यहां पर मैंने एक टी स्पून जितना ओल डाला है इसमें मैं यह गालिक और धनिया डाल देंगी और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें थोड़ा सा नमक भी जलेगा यह जो है इसकी टॉपिंग के काम खाएगा इसको अच्छे से मिक्स करते हो यह 20-50 सेकिंड खाली पकाना है उसको जादा नहीं तो मैं हलका सा नमक डा करतें की ओपने कऱ Protest करना है और कुछ भी नहीं तो मैं आपको एक गाहत के दिखांगे ऑड़ के स्प्रेट करने के बाद तो आप भी इसको बना के देखें, खाएं और हमें बताएं कि आपको ये फ्लेवर में कैसी लगी, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, किसी और दिन, तब तक के लिए, टेक केर, बाई